जो पीछे छिपे हुए पत्रकार महोदा हैं हाँ आप पत्रकारों में से कोई भी एक पत्रकार जिसे लगता हो कि ऐसा नहीं हो सकता वो सामने आ जाए कोई भी पत्रकार जगत का ऐसा आदमी जिसको लगता हो ऐसा नहीं हो सकता वो सामना कर सकता ऐ नहीं अच्छा ओके चलो यह चैलेंज छोड़ दो बिना चैलेंज के कोई अपने मन से जिनको आना चाहो एक पत्रकार कोई आ जाए MP को छोड़ कर कोई एक पत्रकार आ जाए कौhan सी नुजे देने एक भास कर कड़े हो जा आ जयो आने हैं दो इनush कारव के यह से भास कर हो तो आप किस बेस पर आए चैलंज वाले बेस पर आए या सेकंड बाले पर अच्छड बाले पर आए चैलंज सुईकार नहीं है कोई बात हम हम अभी माता जी आप वहीं बैठो हम बुला रहे हम दो पर्चे पहले से बना कर आज रखेंगे और पूरे पंडाल में या बाहर में आप जिनको लेकर के आएंगे हमारे पर्चे उनहीं के निकलेंगे अभी तक हम जिनको भुला रहे हो सकता वो हमारे आदमी हो या प्लांटेड हो या हमने पता लगा लिया हो आप दैनेक भासकर प्रतिष्ठित पत्र है आपका दैनेक भासकर पूरे देश में इसकी प्रतिष्ठा है आपको सौगन्द है अपने करम की जिनको आप जानते ना हो पूरे पंडाल में से तीनो में से या बाहर से जिन दो लोगों को तुम ले करके आओगे आपकी छमता नहीं है पड़ाई की हम जिनके बारे में लिखेंगे तुम उन्हीं को ले करके आओगे और अगर इतनी छमता है तो आप जा करके ला सकते और भी पूरे पंडाल में ऐसा कोई आदमी हो जिसे लगता हो कि नाट पॉसिवल पत्रकार के साथ चले जाएं हमको आपका चैलेंज सुईकार है लेकिन याद रखो मुरगा हम बनाएंगे ये तो तै कि अगर चैलेंज सुईकार करेंगे तो हम अपने अनुसार भी तो करवाएंगे तो कोई भी दो आदमी आप लेके आओ हम पत्र लिख रहे हैं परचा लिख रहे हैं हमें जो हनमान जी पर ये अभिमान में नहीं बोल रहे हैं बाला जी के स्वाब ही मान में बोल रहे हैं हमें अपने बजरंग बली पर भरोसा है हमें तारा बाबा के उपर भरोसा है हमें सन्यासी बाबा की सक्तियों पर भरोसा है हमें सनातन धर्म की सिद्धियों पर भरोसा है और एक बात हर्याना के पाग लो एक बात तुम नोट कर ल अब तुम्हें चर्चों में जाने की आव सकता नहीं है तुम्हारे बजरंग बली भी किसी से कम नहीं है और हम तो भारत में हर्याना में आकर अन जगों पर जाकर भारत तो छोड़ो हम औस्टेलिया भी गए आउकलेंड न्यूजिलेंड भी गए फिजी भी गए दुबई भी गए हमने ललकार करके कहा किसी भी मजहब के धर्म गुरू में अगर तागत है हनमायन जी की सकतियों का सामना करने की तो कर सकता है लेकिन ये हमारा बल नहीं किसका बल है हम बताएंगे वही जो हमें पेरना देंगे कोई गारंटी है कि हम पैंट गीला कर देंगे ये तो तय है पर कोई गारंटी नहीं है आप जाएं हम दो पर्चे पहले लिख लें आप फिर लेकर के आना आपके पर्चे के नहीं होने चाहिए वास्तविक तुम्हें लगे कि इस आदमी को लाना चाहिए आप ले आना हमें अपने बालाजी पर भरोसा एक मिनट पर लुकना हम दोनों पर्चे लिख लें आपके सामने ही पर बंद करेंगे उनको राम लो हमने नरनय कर लिया कि आप किसको लाएंगे अब देखना तुम्हारी बुद्धी के ऊपर हम कैसे हाभी होंगे आप उसी को चुन कर कर के लाएंगे जिसको हमने देखा है राम राम बुद्धी तुम्हारी नरनय हमारा दिमाग तुमारा पर निरने हमारा दोनों हाथ उठा के बोलो बागे सुर्बाला जी महराजी की भाईया ये कितना नंबर है एक नंबर जड़ा भई कैमेरे पर दिखाया जाए कितना नंबर है एं कितना नंबर है यह जो रफ है पता नहीं किसने दी है इसको जड़ा चेक करो इधर आओ पत्रगा क्या नाम है आपका इधर आओ एक हमारी यहां पर पूर्व मुक्क मंत्री थे श्युराज बाबा इसको रफ को चेक करो रफ को चेक करने के बाद में कर लिया अपने हाथ से इसमें रखो यह पर चालो ये परचा है, ये देख लिया, ये परचा है, ये एक नम्मल लिखा है, अब रखो तुम, इसको बीच में रखो, बीच में रखो, देनिक भासकर की ID है तुम्हारे पास, कार्ड है, अच्छा, आहां, ओनलाइन बाला भी होता न, तो कबसे पत्रकारता कर रहे हो, पांच बर्श से, पहले किसी के साथ में रहे हो, अब हमने आपके दिमाग से, आप जो आँगे करने बाले हैं, उस आदमी के दूसरे आदमी का पता लगा लिया, कि आप किसको लाओगे, हाँ, आप वो करने वाले हैं, और हम लिख चुके, दिमाग तुम्हारा ही होगा, यह बिचित्र बात है, कि दिमाग तुम्हारा होगा, और करवाएंगे हम, अब बताए कितनी बिचित्र बात है, गाड़ी तुम्हारी चलाएंगे हम, हाँ गाड़ी माइक ले सकते हैं, नो प चैनिक बासकर जो एप है उसमें काम कर रहा हूं अभी फिलहाल मोक्के पर यह कितना नंबर है माइक से बोलो दो नंबर दो नंबर फाइनली बिल्कुल सर वह यह कैमरा पर दिखाओ कितना नंबर है इसको भी आप अपनी जगेश रग दें इस तकिया के नीचे रग दें इसमें चेक करने कोई और परचा तो नहीं है कहीं तकिया उठा के देखो पहले नहीं है फाइनल रख दिया जाओ लेके आओ दो लोग लेके आओ तब तक हम चाय फिनिस कर रहे हैं हाँ लास्ट में जाना सबसे अंत में देखते हैं दम कितना बाजुए कातिल में है जाओ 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 पत्रकार महोद है जाओ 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 और आंगे जाओ जाओ लेके आओ देखते हैं ये कहां तक जाते हैं बताईए ऐसा हो सकता है पता नहीं किसका लिखा है हमें भी पता नहीं कि हो सकता के नहीं हम भी ट्राई या कर रहे है काई भाईया आजा सीताराम दनो हाथ उठाके बोलो बागे शरदामे की सन्यासी बाबा की माता जी तुम वहीं बैठ जाओ भी वहीं बैठ आप अब सब लोग बैठ जाओ बैठ जाओ सब लोग बैठ जाओ आ गए चड़के आ भी या मंच पे आओ मारा जी हम इनका ये कर दे आने दो भी या पत्रकार के साथ में जो दोनों लोग आए हैं उनको प्रवेश कराई ये मंच पे दनो हाथ उठा के बोलो बागेश और धाम की माइक लो आप जो भी बोलेंगे वो माइक से बोलेंगे आप वहीं नीचे खड़े हो जाएं ये दो लोग हैं उनके बगल में खड़े हो जाओ पहुँचो उनके बगल माइक ले जाओ साथ में मैइक लिए जाओ, पर उनको देदेना हाँ जी मैने इनसे बात किया और जान लिया किस स्वासिया इनको है तो गाइक्व है अ क्यो पहले पूंछ लिया मैने संगा कि मैद गुस्ता की माफ हो लेकिन मैने संग्याद जाना है कि वाक्य में पुछ इसा हो सकता है एकदम रेंड़ यही दो लोग आप चैनित करना चाहते बदलना तो नहीं चाहते नहीं पैइनल अभी सोच लो आप चाहो तो बदलना कहीं ऐसा ना तुम्हें लगए कि तुम्हारी बुद्धी को हमने बांद दिया अगर तुम्हारा दिमाग खराब हो तो सही कर लो दिमाग नहीं नहीं बदलना नहीं चाहूँगा यह तुम्हें दोनों मैंसे कोई भी एक को भेजो ठीक आजाएगे सिताराम इनको माई के पत्रकार को भी दो बेहन बैठो यहाँ क्या नाम है रक्षा क्या बात है पूछिए गुरुजी मेरे पाप है ना उन्होंने मुझे ब्लोग कर रहा है हमसे बात नहीं करते मेरी मम्मी से बिल्कुल बात नहीं करते ठीक कहां की हो आप अब ऐसे तो बनारस के रहने वाले पर यहाँ पर सिर्शा रहते हैं काफी साल हो गया है अब आप शिर्शा में कितने साल से रह रह रहीं और कहां रह रह रहीं अच्छा बाइका जन में भी यही हुआ अब आप शिर्शा में ही रह रह रहीं यहां बोट देने लगीं अच्छा मतलब यहीं के निवासी हो गई यहां पर यह लोग अच्छे से बैठ जाओ पत्रकार में होगा है दो पर्चे हैं एक नमबर और दो नमबर यहां तक तो ठीक है कि तुम जिनको लाए हो यह तो हो सकता हमने बुधी बांध ली हो एक मौका और देनिक भासकर को है उसी पर्चे में यह समस्या लिखी मिलेगी यह पर्च पर्चे में है अब पर्चा वहां रखा और आप जो नमबर बोलेंगे और दौनों की समस्या अलग-अलग मिलेगी क्योंकि तो अलग ही लग होती है तो एक में है ये पर किस में है ये हमें पता नी वो भी तुम बताओगे लेकिन दैनेक भास करम होदा है सिवराज जी तुम वही नंबर बताओगे जिसमें लिखी होगी तुम ओडियन से भी पूँच सकते हो कौन सा नंबर बताया जाए जी वो बताएंगे हमें नहीं या पता हम तो उनकी सुनेंगे लेकिन आज इनकी तो हम चलने नहीं देंगे ये तय है इनकी नहीं हम चलने देंगे माराजी दो नंबर फाइनल सोच्छो तुमारा दिमार तो नहीं है खड़ा दो ही नमबर माराथिए पड़ी लिकियों आप यह आपकी डायरी है दो नमबर नजदी काई परिवार में कलेश हो गया पिता के कारण उन्नती नहीं पर इस्त्री के चक्कर में पिता फसे हुए है दूसरा घर बसा लिया है कलेश भयंकर होने लगा है सुधर जाएंगे चिंता ना करें आसीर बाद है पर भी अलगी रहता है उनके बारे में हमें लिखना पड़ेगा इतना तो आ गया उनकी अनुशार अब उनका हम लिख के बता ता कोलो सीताराम मा की अस्वस्तता बनी रहती बहुत बीमार है साथ साल हो गए बहुत जादा जटका भी उनको लगते भाई भी गलत संगत में गया आरोप तुम दोनों पर लगाता भाई का कहना हमारे लिए दोनों मर चुके बहन का पूरा सरयंत्र है ऐसा भाई कहता है तुमारे उपर आरोप लगाता वो भी गलत जगए फस गया वो भी इस्तरी चकर में फस गया उसका भी इस्तरी खतनाक है मारने की प्लानिंग भी करते रहते हैं लेकिन भाई सुधर जाएगा पिता का आना मुश्किल है मा ठीक हो जाएगी तुम्हारा कैरियर ठीक रहेगा असीर बाद है यह एकदम सही सभी बात है कोई संदे है पूरे परिवार को दे दिया हम नहीं का एक खांदान को ठेका लाओ हम अगे भेजो इनको अरे खुशी रहा अब तेने अपनो आज जिरबाद ले लो भजिया को ले लो माताजी को ले लो साधी को ले लो अब तो पूरे खांदान को चाने का खुशी रहा सीतारा नजदी का जाओ माता बोलो क्या बात है अपना परचा खोलो नजदी काओ परचा खोलो तुम पत्रकार को जानती हो नहीं ठीक है कोई बात नहीं कोई बात करो परशन करो क्या हो गया आप पढ़ो हमें नहीं पढ़ना हमाई तो परचे में लिखा रखा हमें पता ही नहीं क्या लिखा पहले हलो हलो होगा यहां कहीं, माइक होगा, जो बात आपको बिना माइक के जाननी है, वो बिना माइक के भी, एक प्रशन कोई तुम को करना है, बाकी प्रशन हम बाद में बताएंगे जैसरी बागेसवर धाम बाला जी की, जैसरी सादू बाबा जी की, जैसीता राम हें पोंचना क्या हैically मैंने अपने बच्सों के लिए एक लड़का है दुप हागा है उसकी थोड़ी दिकत सल्भियि है वहाओ वो सिर्कार्ग यह थ Mitt इसे नाइश की पांच बहुत कर लिए तोसाप खुल गरा हम कंप्र को पुल तॉकल के बोलो प्ल कि बोलो ताकि आपको बंदेगे लड़के की नोकरी पक्की हो जाए वैसे तो पक्की है अच्छा ठीज ए एसी सी धीवा मतलब वैसे तो पक्की थी तो बार पर देके पर सब करें कि दुबारा होंगे पास नमबर करोड़ हो गया ठीक है बड़ा लड़का पढ़ रहा है बड़ हाँ क्या है जी कहां रहती है तुम्हें दिहान नहीं है क्या है कितने नहीं है दिहान हाँ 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 बिल्कुल भी पता नहीं हाँ हमको पता है नहीं हमको नहीं बाला जी को हमें पता है तुम्हें माइक ले लो नजदी का ये परचा तुमने ही लिखा था अपना नजदी का बच्चे पर कृपा हो जॉब के लिए चिंता ना करें आप गौसाला पुरानी चुंगी बाली गली में रहती हैं 27 नंबर में रहती हैं देव कृपा होगी भाई की भी तबियत ठीक हो जावेगी आसीरबाद है आपके मकान दो हैं पुराने बाले से स्थान छूट चुका है ये नया बाला है तर उपर के तल्ले बाला है सामने में खंबा लगा हुआ है माइक लो माइक लो सामने में लाइट का खंबा लगा हुआ है ठीक है कागच पर अलग चड़ा हुआ है बड़ा बच्चा भी तैयारी कर रहा, उस पर भी कृपा हो जावेगी, छोटे बाले की नौकरी का कागजी दिक्कत दूर हो जाएगा, आपकी सिर की पीडा भी ठीक हो जावेगी, आसीर बात है। कि जो हमर जी हो जाएगी, पर मेरे सिर की दिक्कत आप ही करोगी, और मेरे उर्जन भी ठीक करोगी गुरुजी, बागे सुर्धाम की, जै हो जै हो, मुझे तो वरोसा है गुरुजी, मैं तो पहले जब देखा था ना, आपका, यह सब्सक्तन तभी मैंने कह दिया था कि आपक अरकन बन रही है, और यह माईग्रेन के उपर की दिक्कत है, ठीक है, इसके लिए भी गुरुजी ने कह दिया, कि आपको डॉक्टरी सलाय लेनी पड़ेगी, डॉक्टरी सलाय से यह ठीक होगा, लेकिन पून आराम लग जाबेगा, आसिर बात है, हमाई गुरुजी है, सही है, और गुरुजी, आपको होगे तो पुछ होगे लाव से, एक बात हमने बच्चे की लिखी, इसकी काग जी दिक्कत बन गई है, काग जी में आउरोद हो सकता है, ग्रेस लगा करके पास हुआ, ग्रेस लगा करके नौकरी लगी है इसकी, तो ग्रेस वाली जो दिक्कत है, जो ग्रेस नंबर इसको मिले थे, वह बार बार कट सकते हैं, तो उसको कहना प्रिप्रियर तैयार रहे, और बाला जी के दरसन कर ल THANKS मैं को तरह आगए ठीक है माता कब खीसा कर लो तू्म अब तूम खीसा कर लो दूसरे का नंबर आजाने GOOD छूब कुछा नाल को reाण जयरू तूम हमजदि का का बहुत ने भाइड क्Louis जान फूच रहो जाति तूम हम हाह, पूछ लो, तुमने गुरुजी बनाया, किसको बनाया? वह आपको पता ही है गुरुजी हाँ, सोव तो मैं गुरु दिख्षा और लेूँ क्या? लेनीपड़ेगी मुझे गुरु दिख्षा जब तुमने गुरु जी बना ले तो और क्यों दिख चले नी? वो तो गुरी जी चले गए का? नहीं गुरी जी जैल में गए का? वो तो देवता हो में है अहाँ जा रीग है अब क्या करना है तुम्हें? दूसरे गुरु बनाना है तुम दूसरे ना ताप लाई के हो मजा कर रहा है हम तो सभाव है हमारा बना सकती हो कोई दिखकत नहीं पका बना सकती हो हाँ बना सकती हो और कोई बात? और ध्यान कर लो अब माईक तो छोड़ दो अब का लेगा हो गुरु जी बता दे अरजी खुश्राओ सभी तादा जय हो देनक भास कर तुम चुक गए खुश्राओ अच्छा है बहुत अच्छा है बहुत अच्छा यह बाली नियु जरू डाल देना बिलकुल डाल दूँगा एक अरज भी है अगर हम जो पत्तरकार बंदू है चाहिए वो प्रिंट मीडिया है डिश्टल मीडिया है वैसे तो हम यह सरकार शासन के सामने लगा चुके हैं कि आर्थिक रूप से काफी कम जोर है तो सब पत्तरकार बंदूओं पर दृष्टी कीजिए ताकि उनका यह जो कामने प्रदेश में ऐसा हुआ है यूटूबर या उसको जो है एक अनवाने तो उसका देने का कुछ हुआ है निरने तो हम सभी जितने भी प्रिंट मीडिया एलेक्ट्रोनिक मीडिया के जितने पत्तरकार हैं हम सभी सरकारों से यह कहेंगे पहले तो उनकी सुरक्षा विबस्ता बनाई रखें कोई विसेश नियम ऐसा लागू हो सुरक्षा के लिए और दूसरा उनकी आयके स्रोत के लिए भी ध्यान दिया जाबे ताकि उनका बार बढ़िया से चल सके बहुत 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 धन्यावाद के